एक बार बादशाह अकबर अपने दो बेटों के साथ नदी के किनारे गए, साथ में बीरबल भी थे। दोनों बेटों ने अपने कपड़े उतारे और नदी में नहाने उतर गए। बीरबल को उन्होंने अपने कपड़ों की रखवाली के लिए कहा। बीरबल नदी किनारे बैठकर उन दोनों के आने का इंतज़ार करने लगे। कपड़े उन्होंने अपने कंधों पर रखे हुए थे। बीरबल को इस अवस्था में खड़े देख बादशाह अकबर के मन में शरारत सूझी। उन्होंने बीरबल को कहा, बीरबल, तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे धोबी का गधा कपड़े लाद कर खड़ा हो। बीरबल ने झट से जवाब दिया, महाराज, धोबी के गधे के पास केवल एक गधे का ही बोझ होता है, किंतु मेरे पास तो तीन तीन गधों का बोझ है। बीरबल के मुंह से जवाब सुनकर बादशाह अकबर निरुत्तर हो गए। एक बार संता को अकबर के सैनिकों ने पकड़ लिया और दरबार में लेकर गए। अकबर, कौन हो तुम? संता, महाराज मैं संता हूँ। अकबर, इतनी रात को हमारे महल में क्या कर रहे हैं? संता, कुछ कुछ नहीं महाराज, घबराते हुए। अकबर, सैनिकों इसे ले जाओ और बंदी बना दो। संता, महाराज रहम करो, मुझे बंदी मत बनाओ, मुझे बंदा ही रहने दो। अकबर बादशाह और बीरबल में अक्सर मजाक होता रहता था। उस दिन वे दोनों एक दूसरे से छेड़छाड़ कर रहे थे। बादशाह ने कहा, बीरबल तुम्हारी स्त्री अत्यंत सुंदर है। बीरबल ने कहा, हाँ सरकार, पहले मैं भी ऐसा ही समझता था, पर जब से बेगम साहिबा को देखा हूँ मैं अपनी स्त्री को ही भूल गया बैठा हूँ। बादशाह एकाएक झेप गए और उस दिन के बाद से फिर उन्होंने ऐसा मजाक नहीं किया। बादशाह अकबर और बीरबल बातें कर रहे थे। बात मियाँ बीबी के रिश्ते पर चल निकली तो बीरबल ने कहा, अधिकतर मर्द जोरू के गुलाम होते हैं और अपनी बीवी से डरते हैं। मैं नहीं मानता। बादशाह ने कहा, हुजूर मैं सिद्ध कर सकता हूँ। बीरबल ने कहा, सिद्ध करो। ठीक है, आप आज से ही आदेश जारी करें कि किसी के भी अपने बीवी से डरने की बात साबित हो जाती है तो उसे एक मुर्गा दरबार में बीरबल के पास में जमा करना होगा। बादशाह ने आदेश जारी कर दिया। कुछ ही दिनों में बीरबल के पास ढेरों मुर्गे जमा हो गए। तब उसने बादशाह से कहा, हुजूर अब तो इतने मुर्गे जमा हो गए हैं कि आप मुर्गी खाना खोल सकते हैं, अतः अपना आदेश वापस ले लें। तो ये वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। Bye bye.